तो मोई की स्टार्ट में हमें फ्यूचर दिखाया जाता है जब पॉपिलेशन बहुत ज़्यादा बर्श चुकी थी और इसके लिए गर्मेंट भी बहुत ज़्यादा परिशान थी क्योंकि दुनिया में रहने के लिए काफी कम जगा बची थी तो इसका हल निकालने के लिए कि वो लोग सोच रहे थी कि क्योंना मार्स को विजिट किया जाए उधर की अट्मस्फियर को दिखा जाए कि क्या इंसान वहां जिन्दा रह सकते हैं तो वहां पर भीजने के लिए वह कोख्रोज को चुनते हैं क्योंकि सर्थी हो या कर्मी चाहे कैसा भी मौसम हो अब इन्सवन का होता है यानि 2597 जहां हम एक लड़की और एक लड़की को देखते हैं लड़की का नाम निनाओ होता है और लड़के का नाम कुमाची वो दोनों काफे डर कर किसी रोड़ पर भाग रहे होते हैं कि उनके पीशे पुलीस होती है उन पर किसी मर्णर का इलसा हुआ है तब ही इनहे कि गर्मिन के काम किया करता तो जब ऐो हरा उन्हा और कमा छी से कहता है तूम लोगों को उसको छोट को इस पर समीक होगा हुआ हुआ попी वह दोनों को बहुत ज़्यादा पैसा भी दूंगा तो कुमाची और नेनाव मान जाते हैं लेकिन इन्होंने फॉरन ही मार्स के लिए नहीं निकलना था इनकी पूरे दूसार ट्रेनिंग होती है इनके साथ और भी लोग होते हैं जिन्होंने मार्स पर जाना था और कुछी टाइम में य जेन अपनी साथी के साथा के जारा होता है तो उसे कौक रौच की जगा एक ख्रेचर दिखाए देती है वो बिल्कुल इंसानों की तरह खड़ी हुई थी लेकिन ऐसे लग रहा था कि जैसे उनके हाथ में कोई लगडी या पत्तर है और अगर उन्होंने अपने इलावा यह साथ जा रहे होते हैं उन्हीं भी यहीं fly दिखाए, वो इंको दएक काफ़ी डर जाते हैं और सिल खरें हो जाते हैं लेकिन तब ही वो तको कोपरोज के संब इसे टिल बाला CRES भाब कराता है, और सब निनाओं को वापिस स्पेस्शिप में ले आते हैं तो डॉक्टर भी ने कंफर्म कर दीता है जिस क्रियोचर ने इस पर अटेक किया वो कोई और नहीं बिलके वही कोप रुची से जोके 500 साल पहले यहां पर बेज़े गए थे और साहर है एक्मोस्फेरी चेंज सारे चीज जोके तुम लोगों के अंदर इंजेक्ट होते ही तुम्हें पावरफुल बना देगा कुछ टाइम के लिए तुम लोगों में भी अबिलिटीज आजाएंगी इसी के साथ वही को ख्रोच क्रियेचर साच आते हैं तब इनके क्रियू में से एक आदमी बाहर आता है जिसने सर पर कोई कपड़ा बांदा होता है वो कहता है कि मेरे अंदर इंजेक्शन इंच्रिक कर दिया जाए अब उसको इंजेक्शन लगा दिया जाता है तो उसमें भी वो पावर्स आ जाती है उसके हाट से आथ निकलने लगती है तुम अपने सामने कड़े हुए एक रेचर को उस आग से मार ढालता है उनका रूफ शीशे का हुता है तो एक रेचर उस ग्लाश रूफ को दोड़ते हुए अंदर आजाता है और वो वहांपर दू आद्मियों को मार ढालता है वो एक आदमी की क्रिटिन उसकी बाड़ी से लेता है लगता है कि इनका फेवरिट काम है य की बोडिकव कार ठालता है अब यह कोक रुच आर्प में इनके स्पेस शिप के दरफ बढ़ने लगती है अगर तो वो स्पेस शिप के अंदर आ जाते तो सब लोगों को मारते थे और स्पेस शिप को भी डिस्ट्रॉय कर देदे तो यह सब लोग प्लान करते हैं कि अपने निनाओ मारी जा चुकी थी यह सब लोग उसको यहीं पर छोट कर जा रहे थी तो कुमाची निनाओ की पास जाता है वो उससे कहता है कि मैं वापिस जरूर रहूंगा और तुम्हें ले कर जाऊंगा यहां पर हम देखते हैं कि निनाओ के बौड़ी में कुछ चींजी सारे हो सारे लोग वहां से निकल जाते हैं लेकिन तभी देखते हैं कि इनके सामने क्रीचर का पूरा क्रूप खड़ा है जिनको हराना बहुत मुश्किल है तो इन में से एक और आदमी खुद को इंजेक्शन रखाता है वो भी एक खौफना क्रीचर में बिदल जाता है जब कि किस मॉन्स्टर के जैसे थी और उसके अबिलिटी ये थी कि अपने मूँ से आग निकाल सकता था वो उन पर आग भैंकने लगता है जिससे वो इस वेव से दश्रकारा पा लेते हैं अब आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन ज्यादा दूर नहीं गए थे कि तभी सामने से उनकी और आर्मी आरही होती है तो अब दो लड़किया खुद को इंजेक्शन इंचेक्ट करती हैं और क्रीचर में बदल जाती हैं ये सवन क्रीचर से लेने की बहुत कोशिश करेते हैं लेकिन इस बार बार नकाम हो रही थी क्यूंकि वो क्रीचर बहुत ज्यादा स्ट्रों थे अब इनकी गाड़ी भी आउट अफ बैलन्स हो जाती है और पलट जाती है उसमें से आफ निकलने लगती है वो बहुत बार पलटती है जिससे वो बिल्कुल दामेज हो जाती है और इसमें से वो दूनों करेक्टर बाहरा कर गिरते हैं लेकिन यहां मज़े की बात यह होती ह कि एकनी बार पलटने के बाद भी गाड़ी तुबारा से स्टार्ट हो जा तो गाड़ी ओटो होती है और अपने आप भी चलने लगती है तब एक रेजर्जर्स का हमला होता है इन तीन लोगों पर जो कि डॉक्टर के साथ आये लेकिन क्रेजर्स उनके बहुत करीब आ जाते हैं एका सर उड़ा देते हैं एक अपने स्टिक से बहुत सोर से मारते हैं कि वो समीन पर जाकर लग जाए और इसी तरह से वो क्रेजर्स उन तीनों को मार डालते हैं स्पेशिप पे एक लोड़की स्पेशिप को समीन के लिए सेट कर देती है क्योंकि वो लोगस प्लाइने पर और उपना नहीं चाहते थे क्योंकि जिन को प्रोचिस को वो पकड नहीं आए थे वो तो अब एक रियचर में बिदल चुके थे कोमाची जीन और एक बोल लड़की भी अपने अंदर वो इंजेक्शन इंजेक्ट कर लेते हैं और उनमें भी अब इविलिटीस आज आती हैं आव चाते हैं क्योंकि पास उन्हीं मारने के लिए कि तभी हम देखती है कि वो ग्रेचर को नहीं मारती होगी को उन्हें से एक रिचर की बौडी को छीर देहो हो बाहिर पखुराती है और केपयारी सूट कर देती है साधी और पने एक-इस काफी पर पानी भैंकती है और तब इप लिए स्पेशिप भी समीन पर जाने के लिए त्यार हुझाती है अब जब ये वो Newlyborne Creatures देखते हैं तो वो बागी Creatures को बुलाने लगते हैं कि वो इप स्पेशिप को करोके तो सारे के सारे Creatures उचते हुए वहाँ बराते हैं अब ये सारे creatures इनकी तरफ बढ़ने लगते हैं तो इनसे लड़ने के लिए इस वज़ सिर्फ कोमाची, चेन और एक लड़की ही बची थी और इनको समझ नहीं आ रहा होता कि उनसे कैसे लड़ेंगे अब चेन को एक idea आता है वो सोचता है कि इक पर inject करने से हमें थोड़ी सी abilities आती हैं अगर हम ये injection दूसरी बार लें तो हमें ज्यादा abilities आएंगी obviously अगर तीस जी बार लेंगी तो हो सकता है कि हमें इस सारे abilities आजाएं जो कि कोख रोचिस में हैं अब ऐसे ही होता है जब चेन थर्ड टाइम वो injection लेता है तो उसके पर भी निकलाते है और यहीं तो वो चाहता था अब वो उन कोख रोची से लड़ने लगता है लेकिन वो इतने स्यादा और इतने स्ट्रॉंग होते हैं कि ये लोगों ने हरा ही नहीं पार होते तो अब चेन छोधी पार खुद को इंजेक्ट करता है जिसके बाद यह मॉंस्टर बन जाता है और साहिर है इसमें पावर्स भी उतने ही होंगी लेकिन काफी ज़्यादा टाइम हो जाने के बाद बीचर वो ग्रेजर्स को नहीं आरा बाता तो वो काफी स्यादा ठक जाता है तब कुमाची आगी आता है और वो कहता है कि मैं इन क्रेजर्स को आराऊंगा अब कुमाची इन क्रेजर्स से लड़ने लगता है जैसे ही कुमाची उन क्रेजर्स में से एक क्रेजर के पास जाता है तो वो creature कुमाची को ही पकड़ लेता है और उसे मार नहीं वाला होता है कि तभी उसकी नजर एक glowing चीज़ पर पढ़ती है जो कि उरके उसकी तरफ ही आ रही होती है उससे बहुत है प्यारी golden dust किर रही होती है वो कोई female fairy लग रही होती है तो सुन लीजिए ये असल में थी कौन ये नेनाओ होती है जो कि पने इस character में permanently आ शुकी थी यानि ये उस time मकमल तोर पर मरी नहीं थी भाके इसमें वापिस आना था को माची ये देखके बहुत खुश होता है और नेनाओ की तरफ बढ़ी रहा होता है को माची भी फिरो walking को पनेनाओ को पसंद कीया करता था और अब ईसका unad होता हुआ देखकर वह बहुत ज़ैदा लुफिध वह इस बहुत होँश ही राते है आगली ही पहले है कि जेन laid है और क्रेश्व थी चले यहां से लोबा हुआ हुआँ क Dra negative प्रेशर बन चुका मेरा समीन परचाना ठीक नहीं है मेरे दोस्त मुझे यहीं रहना होगा है मैंने यहाई माया था किसी कुट has now हूँ तुम चाओ मैं तुम्हें हमेशा याद रखूंगा कुमाजी है सा करना चाहता तो नहीं था लेकिन उसे करना परता है वो बहुत दुखी था कि उसकी दोस्त नेनाओ भी नहीं रही और आप चेन भी आहीं रह किया अब कुमाची स्पेशिप की तरफ चला जाता है अब उनका अगला टार्गेट जमीन ही होती है और हम डॉक्टर को देखते हैं चुकि यह सारी स्टोरी दुनिया को बता रहा होता है लाइफ टेली कास दे रहा होता है अब जब कर्मेंट को यह बता चलता है कि उनका इतना वक्त और पैसा जाया हुआ और डॉक्टर वहां से कुछ भी ना लाब आया वो अपने मिशन में फेल हो गया तो वह हुकम देती है कि इसको मार दिया जाए इसने वहां जाकर लोगों देता है वह काफी स्लो हो जाती है अभी उसी कंट पर हमें एक स्पाइडर देखते हैं जिसके अंदर से एक गैस बाहरा आती है जैसे वह गैस को लड़की सुनती है तो उसकी तब खराब होने लगती है और वहीं मारी जाती है इसे के साथ इस मूबी का एंड होता है आई हो आपको यह अच्छे लगी होगी थैंक यू फॉ वाचिए झाल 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 झाल। झाल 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 झाल